Hello friends, I am Neema, welcome to my channel cooking with Neema. Friends, आज के इस वीडियो में मैं आपके लिए लेकर आई हूँ आलू के पापड़ की रेसिपी। बहुत ही इजी है इसे बनाना और एक बार बना करके आप इसे साल भर के लिए स्टोर करके रख सकते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, कितने पतले और एकदम गोल हमारे यहाँ पर आलू के पापड़ बने हैं, जो कि खाने में बहुत ही टेस्टी लगते हैं। तो चलिए फ्रेंड, वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो आपको अच्छी लगती है, आपके लिए हेल्पफुल होती है तो ज़रूर वीडियो को लाइक शेयर कीजिएगा, साथ ही चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा, साइड में जो बेल आइकन है उसे भी ज़रूर प्रेस कीजिएगा ताकि हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको टाइम पर मिल पाए। तो आइए हम यहाँ पर वीडियो को शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर आलू के पापड़ बनाने के लिए मैंने लिए हैं यहाँ पर बॉईल किए हुए आलू। तो मैंने यहाँ पर मीडियम साइज़ के आलू लिए हैं। आप इससे ज़्यादा जो छोटे आलू होते हैं वो भी ले सकते हैं और चाहें तो बड़े आलू भी ले सकते हैं, पर हमें यहाँ पर इन आलूओं को मैश करना है, इसलिए मैंने यहाँ पर मीडियम साइज़ के ही आलू लिए हैं। इसे मैंने यहाँ पर दो विसल आने तक अच्छे से पका लिया है, ज़्यादा मैश नहीं करना है आपको। और यहाँ पर ठंडा होने के बाद इसका छिलका हटा लिया है। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर छिलका हटा लेने के बाद आप चाहें तो इन आलूओं को अच्छे से अपने हाथ से भी मैश कर सकते हैं। ये देखिए, मैं आपको करके बता रही हूँ इस तरह से। और अगर आपको हाथ से मैश नहीं करना है तो आप यहाँ पर किसनी की हेल्प से या फिर मैशर की हेल्प से भी इन आलूओं को बहुत ही अच्छे से मैश कर सकते हैं। तो ये देखिए, मैं आपको यहाँ पर एक आलू इस किसनी से भी अच्छे से किस कर दिखा देती हूँ। तो ये देखिए, यहाँ पर आलू अगर आप इस तरह से किसेंगे तो बिल्कुल एक जैसा मैश हो जाएगा। तो मैं अभी यहाँ पर हाथ से ही इन्हें बहुत अच्छे से मैश कर लेती हूँ। जिस तरह से हम आटा लगाते हैं अच्छे से मसल करके, उस तरह से मैंने यहाँ पर के मसल करके इसका एक डो तैयार कर लिया है। इसमें मैंने डाला है यहाँ पर एक चम्मच Red Chilli Flakes और साथ ही एक चम्मच जीरा, और हम डालेंगे इसमें यहाँ पर टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक। तो अगर आप व्रत के लिए बना रहे हैं तो सेंधे नमक का यूज़ कर सकते हैं, और अगर आपके पास Red Chilli Flakes नहीं है तो कोई बात नहीं, आप यहाँ पर सिंपल जो रेड चिली पाउडर होता है उसे आप यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं। तो इन सभी चीज़ों को आप इस तरह से बहुत अच्छे से मैश कर लीजिएगा और यहाँ पर हमें इसे तब तक मसलते रहना है तब तक कि जो ये डो है वो पूरा इक्वली ना हो जाए। तो अब मैंने, आप देख सकते हैं, अपने हैंड्स को क्लीन कर लिया है और उस पर थोड़ा सा ऑयल लगा लिया है। ऑयल लगाने के बाद हम इस तरह की छोटी-छोटी लोइयाँ बनाएंगे। जो मीडियम साइज़ की हम पूड़ियाँ बनाते हैं और उसके लिए जो लोई बनाते हैं उससे थोड़ा सा आपको यहाँ पर बड़ी लोई बनानी है। तो इस तरह से मैंने यहाँ पर सारी लोइयाँ तैयार कर ली है, ये देखिए। तो चलिए अब बना लेते हैं हम इससे पापड़। तो पापड़ बनाने के लिए यहाँ पर मैंने ली है एक प्लास्टिक शीट, जिस पर लगा दिया है ऊपर हल्का सा ऑयल, ज़्यादा नहीं लगाना है, हल्का सा लगाना है। और ये देखिए, ऑयल लगाने के बाद जो हमने यहाँ पर ये लोइयाँ तैयार करी है उस लोई पर भी हम दोनों साइड हल्का सा ऑयल लगा देंगे। और अब इसको प्रेस करने के लिए मैंने यहाँ पर एक अलग से प्लास्टिक शीट और ली है। ये प्लास्टिक शीट वही है जो हाँ, जिसमें हम साड़ी वगैरह, सूट वगैरह जो हमारे आते हैं, उस तरह की प्लास्टिक शीट को लेकर आप काट करके चौकोर तैयार कर सकते हैं। और उस पर मैंने ऑयल लगा दिया है और ऊपर से इसे प्रेस कर दिया है। और यहाँ पर एक थाली या फिर कोई भी प्लेट आप ले सकते हैं।
जिससे मैं इसे हल्का सा प्रेस कर दूंगी। ज़्यादा प्रेस नहीं करना है, थोड़ा मोटा ही रखना है। तो ये देखिए हमारे पापड़ इस तरह से बन करके तैयार हो जाएंगे। तो ऊपर जो प्लास्टिक शीट हमने लगाई थी उसे मैं हटा लूँगी और इस पापड़ को यहीं छोड़ दूँगी। तो इस तरह से हम थोड़ा दूर दूर पर एक एक लोई रखेंगे और हल्का हल्का ऑयल लगा करके ऊपर से यहाँ पर प्लास्टिक शीट लगा करके किसी भी थाली से या फिर चकले से इसे दबा देंगे ताकि जो पापड़ है वो अच्छा सा फैल जाए। तो यहाँ पर आपको ध्यान रखना है कि पापड़ को बहुत ज़्यादा दबाना नहीं है, बहुत ज़्यादा पतला नहीं बनाना है। पतला बना देंगे तो ये सूखने के बाद और ज़्यादा पतले हो जाते हैं, तो फिर आपको ये निकालने में दिक्कत आएगी। तो ये देखिए मीडियम साइज़ के और मीडियम ही थिकनेस के मैंने यहाँ पर ये पापड़ तैयार कर लिए हैं। तो ये देखिए सारे पापड़ मैंने इसी तरह से बना लिए हैं। तो अब हम इसे यहाँ पर पूरा दिन सूखने के लिए छोड़ देते हैं। तो फ्रेंड्स अगर आपके यहाँ धूप नहीं आती है तो आप पंखे की हवा में भी इन्हें सुखा सकते हैं। तो ये देखिए अच्छे से धूप में हमारे पापड़ जो हैं वो सूख गए हैं। मैंने इन्हें करीबन दो दिन तक धूप में बहुत अच्छे से सुखा लिया है, बिल्कुल ड्राई हो गए हैं, एकदम कागज़ जैसे यहाँ पर पतले हमारे पापड़ बने हैं। तो चलिए अब मैं आपको इन्हें फ्राई करके भी दिखाती हूँ। तो यहाँ पर मैंने Cooking Oil गरम कर लिया है और ये देखिए गरम तेल में जैसे ही हमने हमारे पापड़ को डाला, ज़्यादा से ज़्यादा छः या सात सेकंड आपको यहाँ पर इसको फ्राई करने में लगेंगे। और ये देखिए कितनी जल्दी हमारे यहाँ पर पापड़ फ्राई हो गए हैं और उनका कलर भी कितना अच्छा आया है और ये एकदम क्रिस्पी और करारे बने हैं। तो ये देखिए यहाँ पर मैंने सारे पापड़ को तल लिया है। तो आप देख सकते हैं इसका कलर भी बहुत अच्छा आया है और इस तरह के पापड़ खाने में बहुत ही टेस्टी लगते हैं। आप इसे व्रत उपवास में भी खा सकते हैं और बिना व्रत के भी आप इसे एज ए टी टाइम कभी भी चाय वगैरह के साथ इंजॉय कर सकते हैं। मैं आपको यहाँ पर तोड़ करके दिखाती हूँ इस पापड़ को कितने पतले बने हैं और कितने क्रिस्पी बने हैं। तो फ्रेंड्स आप मुझे कमेंट ज़रूर कीजिएगा कि आपको आज के पापड़ की रेसिपी कैसी लगी। और फ्रेंड्स मेरे चैनल पर आपको बहुत सारे और भी पापड़ की रेसिपीज़ मिल जाएंगी जिन सबके लिंक मैं दे दूँगी नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। अगर आप चाहें तो वहाँ से सभी वीडियो को देख सकते हैं। तो फ्रेंड्स आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी, आपके लिए वीडियो बहुत ही हेल्पफुल रही होगी। तो ज़रूर वीडियो को आप शेयर कीजिएगा, लाइक कीजिएगा, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। ये फ्री ऑफ कॉस्ट है, आपको नीचे जो रेड बटन नज़र आ रहा है उसे प्रेस करेंगे तो मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब कर पाएंगे। साइड में जो बेल आइकन है उसे भी ज़रूर प्रेस कीजिएगा ताकि हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको टाइम पर मिल पाए। और फ्रेंड्स अगर आप चाहते हैं मुझे Instagram या एफबी पर फॉलो करना तो उसका लिंक भी आपको मिल जाएगा नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट रेसिपी के साथ, तब तक के लिए टिल then bye bye.